सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको muskmelon यानी खरबूजे को सीड से ग्रो करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। साथ ही साथ फ्रूटिंग का डे बाय डे अपडेट भी दूंगा और इनको केयर कैसे करें, इनको फर्टिलाइज़र कैसे दें, सारा प्रोसेस इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए इनको हम सीड से लगाने का प्रोसेस सीखते हैं। muskmelon को ग्रो करने के लिए जो मैंने कंटेनर लिया है वो है grow bag. तो ये जो grow bag है उसका जो साइज़ है वो है तीन बाई तीन फीट का है। तो ये स्क्वायर शेप का है, इसको मैंने स्टैंड पे रखा हुआ है। और इनके लिए जो सीड मैं यूज़ कर रहा हूँ ये तमिलनाडु वैरायटी kharbuja है, बहुत ही अच्छा फ्रूटिंग करता है। तो इस grow bag में मैं तीन वैरायटी लगाने वाला हूँ, जिसमें से एक ये तमिलनाडु वैरायटी है। तो सीड का जो नुकीला पोर्शन है वो मिट्टी में कुछ इस तरह से आपको लगाना है। और चलिए अब हम सारे सीड्स को लगाते हैं। तो चलिए पहले हम मिट्टी की बात कर लेते हैं कि इसके लिए हम मिट्टी कैसे तैयार करें। मिट्टी में हमने तीस परसेंट गोबर की खाद, पचास परसेंट सॉइल और बीस परसेंट सैंड वाला सॉइल मिक्स लिया है। इस तरह से हमें भुरभुरी मिट्टी बनानी है। बलुई मिट्टी में आपके खरबूजे तरबूज बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। तो खरबूजे की तीन वैरायटी मैं तीन लाइन में लगाऊंगा। तो देखिए लगभग उनके बीच की दूरी मैं आठ आठ इंच रखूँगा। और देखिए इस तरह से लगभग तीन से चार सीड्स ही मैं एक लाइन में लगाऊँगा। तो इस तरह से आपको सीड्स लगाना है। तो हमने एक वैरायटी के जो सीड हैं एक लाइन में लगा दिए। ये देखिए दूसरी वैरायटी के सीड्स हैं, ये भी काफ़ी हेल्दी हैं। इनको मैंने लास्ट ईयर फ्रूट से कलेक्ट किया था, तो इनको मैं लगा दे रहा हूँ दूसरी लाइन में। इसी तरह से सेम प्रोसेस से मैं उतनी ही गैपिंग देके इनको भी लगाऊंगा। muskmelon यानी खरबूजे के सीड लगाने का जो सही टाइम होता है फरवरी मार्च होता है, लेकिन अभी अप्रैल चल रहा है, अभी भी आप डिले नहीं हुए हैं, अभी भी आप इनके सीड्स लगा सकते हैं। तो हमारी दूसरी वैरायटी के सीड लग गए, अब हम तीसरी वैरायटी के सीड्स लगा रहे हैं। तो तीसरी वैरायटी को मैं किनारे उसी तरह से बिल्कुल सेम प्रोसेस से लगाऊंगा, जितनी गैपिंग मैंने अदर में दी थी उसी तरह से इनमें भी दूंगा। तो सेम तरह से हमने इनके भी सीड लगा दिए। आपको ध्यान रखना है जो सीड्स हैं बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं दबाना है, आपको लगभग एक से डेढ़ इंच गहराई में ही रखना है, जैसा कि मैंने किया है। तो इस तरह से लगाने के बाद हम हल्के हाथ से मिट्टी से इसको सीड्स को दबा देंगे ताकि ये पूरी तरह से मिट्टी से कवर हो जाए। और अब हम इसमें अच्छे से पानी दे देंगे। आपको पानी ढेर सारा देना है पहली बार, ताकि इनको अच्छे से नमी मिले और जल्दी ग्रोथ हो। तो सीड्स का जर्मिनेशन लगभग पाँच से छः दिन या आठ दिन के अंदर हो जाता है। तो हमने सीड्स को अच्छे से लगा दिया, पानी दे दिया और इसको डायरेक्ट सनलाइट वाली जगह पे ही रखना है ताकि सीड्स जर्मिनेट हो। फ्रूटिंग वाला प्लांट है, धूप ज़्यादा चाहिए होती है। खरबूजे के सीड को लगाए आज पूरे बारह दिन हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारे सीड्स के जर्मिनेशन हो चुके हैं, बहुत अच्छे प्लांट ग्रो कर रहे हैं।
खरबूजे के सीड को लगाए आज पूरे चालीस दिन हो चुके हैं। चालीसवें दिन आप देख सकते हैं हमारे जो प्लांट हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रो हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। अब इनकी जो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ हो जाए तो आप इनको किसी रस्सी की सहायता से चढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि ये एक बेल है। तो मेरे पास दीवार का सहारा नहीं है तो मैं इसलिए इनको ऐसे ही ग्रो करूँगा। बाकी अगर आपके पास कोई दीवार का सपोर्ट हो तो वहाँ रस्सी बांध के इनको चढ़ा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अभी मेल फ्लावर भी आने लगे हैं, तो जल्दी हमारे जो प्लांट हैं वो फ्रूटिंग भी स्टार्ट कर देंगे। तो देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके की पत्तियों से आइडिया लग रहा है कि मैंने जो तीन वैरायटी लगाई थी वो सब अच्छे से ग्रो कर रही हैं। अगर आपके प्लांट में इंसेक्ट लग रहा है तो नीम ऑयल का स्प्रे करिए, जिससे आपके प्लांट में किसी भी तरह के रोग नहीं लगेंगे। आप पहले से ही लगभग हफ्ते में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे प्लांट पे ज़रूर से कर दीजिए। ये देखिए हमारे कुछ प्लांट मैंने बाद में भी सीड से लगाए थे, वो भी ग्रो कर रहे हैं। खरबूजे के प्लांट को सीड से लगाए आज पूरे पचास दिन हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारे जो प्लांट है काफ़ी अच्छे से और ज़्यादा ग्रोथ कर लिए हैं। तो अब हमें ज़रूरत है इनमें कुछ फर्टिलाइज़र डालने की, ताकि हमारे जो प्लांट है अच्छे से फ्रूट बना सकें। तो जब आपका प्लांट थोड़ा सा इस तरह से लगभग दो मीटर के आसपास या डेढ़ मीटर एक मीटर बढ़ जाए, तब इनमें फर्टिलाइज़र देने का काम शुरू कर दीजिए, ताकि आपके प्लांट में अच्छी ग्रोथ हो और अच्छे से फ्लावरिंग हो, अच्छे से फ्रूटिंग हो। तो चलिए अब हम इनको फर्टिलाइज़र देते हैं। तो सबसे पहले तो इनकी जो पुरानी पत्तियां हैं उनको हम काट के हटाएंगे, क्योंकि जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो पुरानी पत्तियां ले जाती हैं। तो हमें अपने प्लांट पे फ्रूट्स लेने हैं, ना कि पत्तियां लेनी है। तो कुछ इस तरह की जो जितने भी पुरानी पत्तियां हैं सूखी हुई, उनको काट छाँट के ज़रूर से हटा दीजिए, जिससे आपका प्लांट अच्छे से हेल्दी रहेगा, ग्रोथ करेगा। कभी-कभी कुछ पुरानी पत्तियां प्लांट पे इन्फेक्शन भी फैलाने का काम करती हैं। तो कुछ इस तरह की जितनी भी सूखी हुई आपको ब्रांच दिखाई दे या लीव्स दिखाई दे, उनको काट दीजिए, हटा दीजिए, ताकि आपका प्लांट बहुत अच्छे तरीके से हेल्दी तरीके से ग्रो करे। तो देखिए कितनी ज़्यादा ये सूखी हुई पत्ती थी। तो इस तरह की हम पुरानी और बड़ी और सूखी हुई पत्तियों को हटा देंगे। अब हम अगला जो काम करेंगे इनको फर्टिलाइज़र देने का। तो जहाँ पे प्लांट है उसके आसपास आपको पास में चारों ओर अच्छे से गुड़ाई कर लेना है। तो मैं प्लांट के चारों ओर अच्छे से गुड़ाई कर रहा हूँ। आपको बचा के गुड़ाई करना है, प्लांट पे हमें किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं देना है, क्योंकि अगर हमने प्लांट को ज़रा सा भी डिस्टर्ब किया रूट को, तो प्लांट हमारा ख़राब हो सकता है। तो ये देखिए, ये लगभग डेढ़ से दो साल पुरानी डिकम्पोज गोबर की खाद है। सबसे अच्छी फर्टिलाइज़र गोबर की खाद होती है। मैं जितने भी वेजिटेबल या फ्रूटिंग प्लांट हैं उनमें गोबर की खाद ही देता हूँ, जिससे अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है प्लांट को और हमें फ्रूट्स भी अच्छे साइज़ के मिलते हैं।
तो देखिए हमने ये काम कर लिया। अब हमें बेल की जो एक्स्ट्रा जो ब्रांचेस हैं, जो कि सकर ब्रांचेस कहलाती हैं, जो कि पतली पतली होती हैं, स्टेम के जड़ के पास से निकलती हैं, उनको हमें कट करके हटाना है। देखिए इस तरह की आपको पतली पतली ब्रांचेस मिल जाएंगी, उनको आप कट करके हटा दीजिए। एक हेल्दी और एक अच्छी ब्रांच को ही बढ़ने दीजिए। ये देखिए कुछ इस तरह की जो लंबी ब्रांच है, हेल्दी ब्रांच है, जिस पे ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है, मोटी ब्रांच है, उसको बचाइए, जिससे आपके प्लांट पे ज़्यादा अच्छी फ्रूटिंग होगी। खरबूजे के प्लांट को सीड से लगाया आज पूरे पैंसठ दिन हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारा जो खरबूजे का छोटा सा फ्रूट था वो बड़ा हो गया है। तो अभी ये और ज़्यादा बड़ा होगा और ये तमिलनाडु वैरायटी है, काफ़ी ज़्यादा सुंदर होता है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा तरीके से ग्रो कर रहा है। इसी तरह मेरे दूसरी वैरायटी के जो खरबूजे हैं वो भी ग्रो हो गए हैं। ये देखिए छोटे छोटे नए नए फ्रूट्स आ रहे हैं और इधर साइड देखिए कुछ और भी छोटे छोटे फ्रूट्स लगे हुए हैं। तो कई सारे ये फ्रूट लगे हुए हैं। तो ये दूसरी वैरायटी है, मैंने इनमें तीन वैरायटी लगा रखा है। और आप देखिए यहाँ पे भी बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है। तो हर जगह बहुत सारे मेल फीमेल फ्लावर आ रहे हैं। इस तरह से हमारे प्लांट पे ढेर सारी फ्रूटिंग होने वाली है। तो इस तरह से आप केयर करिए, जो मैंने प्रोसेस बताया, बहुत ज़्यादा केयर नहीं करना होता है। खरबूजे के प्लांट को सीड से लगाए आज पूरे सत्तर दिन हो चुके हैं और देखिए हमारा जो muskmelon है यानी खरबूजे हैं, देखिए फ्रूट कितने बड़े बड़े हो गए हैं। तो बहुत अच्छे तरीके से इनके फ्रूट्स ग्रो कर रहे हैं। तो ये दूसरी वैरायटी है, इससे पहले मैंने तमिलनाडु वैरायटी भी दिखाई थी, वो भी बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो देखिए तमिलनाडु वैरायटी में भी एक दो फ्रूट बहुत अच्छे ग्रो हो गए हैं। ये जल्दी हार्वेस्ट करने के लिए भी रेडी होने वाला है। तो काफ़ी हेल्दी सा फ्रूट लगा हुआ है। आपके पास अगर कोई डोरी हो या कोई ऐसी दीवार हो जहाँ पे इनको टांग सकें, तो आप जितने भी जो फ्रूटिंग प्लांट होते हैं उनको टांग करके अगर सपोर्ट दे के ग्रो करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा अच्छे शेप में, अच्छे क्वांटिटी में ग्रो होते हैं। तो देखिए बहुत अच्छी ग्रोथ है हमारे muskmelon की। ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। हार्वेस्टिंग का वीडियो जल्दी दूंगा। Take care and bye bye.